आज का जो पहला टॉपिक है that is the global nutrition report 2021। तो Global Nutrition Report 2021 आई है दोस्तों, और इसमें भारत की जो एक, एक पिक्चर है ना, ठीक है, न्यूट्रिशन को लेके बहुत खस्ता पिक्चर है यार, ऑब्वियस बात है, ठीक है। आप देखोगे, अभी मैं दिखाऊंगा आपको। सो भारत की एक बहुत बुरी तस्वीर जो है यहाँ पर देखने को मिलेगी आपको, ठीक है। और मतलब हर तरीके से हर पैरामीटर के अंदर हम बहुत लैक कर रहे हैं, वो सब चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको, ठीक है। So each and every single parameter जिसमें हम लैक कर रहे हैं, ठीक है। चलिए now start. सो चलिए देख लेते हैं दोस्तों Global Nutrition Report 2021 में भारत की किस प्रकार की एक शर्मनाक, कहूंगा मैं शर्मनाक, एनीमिया में बहुत पिछड़ गए हम, चाइल्ड वेस्टिंग, चाइल्ड स्टनिंग अभी पढ़ा भी था हमने छब्बीस पच्चीस तारीख के करंट अफेयर के अंदर में कि एनीमिया में तो भारत की बुरी हाल है, ठीक है। चाइल्ड वेस्टिंग में और चाइल्ड स्टनिंग के अंदर में भी हम बहुत कम कर रहे हैं, मतलब हमारा जो कंट्रीब्यूशन है, हमारा जो योगदान है, जो हम जिस, जिस रेट से हम ग्रो कर रहे हैं, जिस रेट से हम आगे बढ़ रहे हैं, वो बहुत डिसमल, डिसमल मतलब इवन कई कई मामलों में तो हमारी हालत पहले से भी खराब हो गई है, ठीक है। तो सारे मुद्दों पे डिस्कस करेंगे हम। Global Nutrition Report हाल ही में डिस्कस आई है, रिलीज हुई है, अभी 23 नवंबर को रिलीज हुई थी, ठीक है। और ये रिपोर्ट आई थी आपका जो डाउन टू अर्थ मैगजीन आती है ना, D two W, D two E, down to earth के अंदर, तो उसके अंदर में मैगजीन के अंदर में इसका जो है ये पूरी रिपोर्ट आई थी, तो उसमें बात करते हैं। तो GS paper 2, health issue, health and issue related to the childrens and womens, भाई बच्चों की और महिलाओं से संबंधित मुद्दे जुड़े मुद्दे हैं, और साथ साथ में हेल्थ से संबंधित जुड़े या हेल्थ से जुड़े हुए मुद्दे हैं। तो ये जीएस पेपर 2 से आपका रिलेटेड है, जो जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है। Consider the following statement regarding the Poshan 2.0। अभी एक पोषण अभियान तो आपने सुना था, अब उसी से संबंधित मैंने एक सवाल यहां पे दिया है आपको, पोषण 2.0 से संबंधित क्वेश्चन है, बताइए। गुड इवनिंग भाई, good evening Diksha, good evening Diksha Tomar, <coughs> बताइए पोषण 2.0 से संबंधित मैंने आपको स्टेटमेंट दी है, जल्दी बताएंगे। पहला, ministry of women and child development inaugurated the Poshan 2.0 and urge all aspirational district to establish a Poshan Vatika nutrition garden during the nutrition month, यानी कि पोषण माह फ्रॉम फर्स्ट ऑफ सितंबर। कह रहा है कि जो ये ministry of women and child development है उसके द्वारा ये पोषण 2.0 शुरू किया गया है प्रोग्राम, और इसके अंदर में जितने भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट है उनसे कहीं कहा गया है कि भैया आप अपने यहाँ पे एक पोषण वाटिका बनाओ, न्यूट्रिशन गार्डन एस्टैब्लिश करो। जो पोषण माह होता है, पोषण का जो महीना होता है 1 सितंबर से जो शुरू होता है, तो अपने यहाँ पे आपको पोषण वाटिका स्थापित करनी है।
जो पोषण स्कीम है ना, पोषण टू पॉइंट, ये एक अम्ब्रेला स्कीम है, मतलब बड़ी स्कीम है, जैसे अभी पढ़ाया था ना मैंने, ठीक है, जैसे अभी पढ़ाया था अक्रॉस इज अम्ब्रेला स्कीम, उसके अंदर आठ सब स्कीम थी जिनको अभी यूनियन कैबिनेट, जो हमारी cabinet committee of economic affair है, उसने अभी 2026 के लिए एक्सटेंड कर दिया था। उसी प्रकार ये भी एक अम्ब्रेला स्कीम, अम्ब्रेला स्कीम मतलब बड़ी स्कीम है, इसके नीचे चुरपुट चुरपुट कई सारी स्कीम है, जैसे integrated child development scheme, Matru Vandana Yojana, ये मतलब बहुत सारी स्कीम इसके अंदर में आपका क्या है दोस्तों जुड़ी हुई है। So it is an umbrella scheme covering the integrated child development services ICDS, Anganwadi service, Poshan Abhiyan, scheme for adolescent girls, national आपका क्रैच स्कीम्स, तो ये सारी इसके अंदर आती है। You have to find out the correct statement, आपको सही जवाब बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है दोस्तों। सो, कौन सा सही जवाब है? ए बी सी डी, जल्दी बताएंगे फटाफट, ठीक है, कौन सा इसमें सही जवाब है? सी, सी पर सहमति बन रही है दोस्तों, ठीक है, सी पर सहमति बन रही है, so C is the correct answer. जल्दी बताएंगे बाकी सभी लोग। सी पर सहमति बन रही है, बट फिर भी मैं चाहूंगा कि ईच एंड एवरी स्टूडेंट जो है अपने बारे में यहां पर रखें विचार और बताएं कि भाई बात सही है या नहीं है। ठीक है, ज्यादातर बच्चे सी बोल रहे हैं, कुछ एक दो मार मारथी भी हैं जो इधर उधर की बातें कर रहे हैं। डी, मेरी तबीयत कासिम खान आज बढ़िया है यार, ठीक है, थोड़ा सा वो मैंने बताया ना आपको, थोड़ा सा उसकी वजह से हो जाता है मुझे, जैसे जब भी ये पॉल्यूशन बढ़ता है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। <laughs> नहीं नहीं बढ़िया हूँ अभी, बढ़िया हूँ यार, अभी सही है। वो कभी कभी दिक्कत हो जाती है, फिर मैंने एक दिन डेढ़ दिन का रेस्ट ले लिया था तो ठीक हो गया, अभी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अभी देखते हैं इसके अंदर कौन सा सही है और कौन सा नहीं। वैसे आप लोगों ने सही जवाब दिया है, C is the correct answer, इसमें दोनों बातें सही हैं भाई, ठीक है। तो अभी <coughs> इसी वर्ष जो है पोषण 2.0 भी लॉन्च हुआ था और उसका पर्पज़ यही था कि जो मोशन पोषण माह होता है, ठीक है, ये सितंबर में होता है, फर्स्ट ऑफ सितंबर से स्टार्ट होता है। तो इसके अंदर में टारगेट रखा जाता है कि भैया देश के अंदर में अवेयरनेस फैलाई जाए, ठीक है, महिलाओं और बच्चों के लिए पोषण अभियान को तेज किया जाए। तो इस बार कहा गया है कि जितने भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है जो पिछड़े डिस्ट्रिक्ट हैं, मतलब जिनमें डेवलपमेंट पैरामीटर जो है उतने जो हैं स्ट्रांग नहीं है, इंडेसेस उतनी स्ट्रांग नहीं है, तो उनको बोला गया था कि भैया आप एक काम करो, आप अपने यहाँ पे पोषण वाटिका एस्टैब्लिश करो, ठीक है, न्यूट्रिशन गार्डन, जिसके माध्यम से आपने अपने यहाँ पर न्यूट्रिशन सर्विसेज को क्या करो, एनहांस करो।
ये एक अम्ब्रेला स्कीम है, इसमें बहुत सारी स्कीम आपकी इंक्लूड होती हैं, तो बिल्कुल सही बात है, C is the correct answer. So दोनों की दोनों जो है इसमें वो सही जवाब है, C is the correct answer, तो एकदम ओके की रिपोर्ट है। India has made no progress in anaemia and childhood wasting. Wasting समझते हो ना, अभी बताया था मैंने आपको। वेस्ट मतलब देखो वेट, डब्ल्यू मतलब वेट, मतलब हाइट के हिसाब से, उम्र के हिसाब से आपका वेट नहीं है। जैसे मान लो बच्चा हो गया 10 साल का, 10 साल के हिसाब से जो एवरेज वेट होना चाहिए वो उसका वजन है ही नहीं, मतलब सुक्कड़ सा है, एकदम हिला हुआ है ऐसे, ठीक है, सुकड़ी हड्डी है, पैंकड़ी हड्डी है, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, वेस्टिंग। सो भारत ने एनीमिया और वेस्टिंग, चाइल्ड वेस्टिंग के अंदर में कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं की है दोस्तों, ये इस रिपोर्ट में बोला गया है, Global Nutrition Report जीएनआर 2021, जो अभी 23 नवंबर 2021 को रिलीज हुई है। इसकी की फाइंडिंग्स बताऊंगा मैं आपको, मुख्य मुख्य बातें। तो सबसे बड़ी बात है एनीमिया के ऊपर आ जाओ, ठीक है। सो एनीमिया की बात अगर करें, जिसमें शायद I think मुझे, मैं I am not sure यार, डॉक्टर नहीं हूं मैं, बट जहां तक मुझे पता है शायद ब्लड में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, उसको एनीमिया कहते हैं ना, I think, ठीक है। नॉर्मल भाषा में खून की कमी होना, ठीक है, that is anaemia, ऐसा बोलते हैं गांव के अंदर में। सो इंडिया जो है 161 उन देशों में रहा है, उनका नाम उन देशों में रहा है दोस्तों जिन्होंने लगभग कोई प्रोग्रेस नहीं की है और मामला बुरा हो गया। मतलब भारत उन देशों में रहा गिना है, 161 उन देशों में भारत का नाम आया है जिन्होंने एनीमिया को दूर करने में लिटरली कोई प्रोग्रेस नहीं की और इवन मामला पहले से भी खराब हो गया है, ठीक है। Said to be the worsening with regard to the reducing anaemia, मतलब भारत के अंदर में पहली बात तो हमारी कोई प्रगति है ही नहीं, या एनीमिया को जो हम कम करने की स्थिति में पहले से भी खराब हालत में पहुंच गए हैं। मतलब जितना देश में पहले एनीमिया था उससे भी कम। ये तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ने बताया था हमें, अभी पढ़ा था ना कल वाले करंट अफेयर में, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 के अनुसार भारत के अंदर में एनीमिया की जो प्रिवेलेंस थी वो कम थी, आदमियों में भी, महिलाओं में भी और बच्चों में भी। लेकिन यहां पर देखो, ठीक है, ज्यादा है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 में भी, और यहां रिपोर्ट में बताया जा रहा है, ठीक है। मैं आपको स्पेसिफिक बताऊंगा, लगभग लगभग भारत की आधी महिला जो 15 से लेकर उनचास की एज में है उनको एनीमिया है, ठीक है, मतलब वो एनीमिया है उनको, आधी महिलाओं को बात कर रहा हूं, which are, who are in the age of, जो प्रोडक्टिव एज के अंदर है, जो 15 से उनचास साल की एज के अंदर में है, उनको एनीमिया है, they are anaemic. There has been a rise in anaemic Indian women since 2016। और ये ट्रेंड जो भारत में आप देखने को मिल रहा है ना, ये 2000 पहले क्या होता है ना, वो दवाई वो गोली वोली दी जाती थी, ठीक है, आंगनबाड़ी के अंदर जो आशा वर्कर थे उनके द्वारा, जो पीएचसी है उनके द्वारा वो छोटी छोटी गोलियां दी जाती थी, बट आजकल वो नहीं सप्लाई हो रही होगी शायद। सो 2016 के बाद में आप देखोगे तो भारत के अंदर में जो एनीमिक वुमेन्स का जो ट्रेंड है, एनीमिया की जो है महिलाओं के अंदर में एनीमिया होना, ये 2016 के बाद में ट्रेंड पे है। इन 2016 52.6% of the Indian womens were anaemic. 2016 की रिपोर्ट में बताता हूं, 2016 के अनुसार भारत में 52.6% भारतीय महिलाएं एनीमिक थी, लेकिन 2020 में आपका 53% एनीमिक पाए गए हैं, मतलब संख्या बढ़ी है पहले से, 53 है अब, पहले कितनी थी 52.6%। सो पहले से हमारी संख्या अभी क्या हुई है दोस्तों, बढ़ी है, मतलब इंडिया के अंदर महिलाएं जिनको एनीमिया है उनकी मात्रा, उनकी संख्या बढ़ गई है। चाइल्ड वेस्टिंग की बात करते हैं, वेस्टिंग का याद रखना, वेस्टिंग मतलब वेट से रिलेटेड है ये, ठीक है, वजन की बात करेंगे। वेस्टिंग जो है it refers to children whose weight is low for their height. देखो हाइट के हिसाब से जिन जो उनकी हाइट है उनके हिसाब से जिनका वजन कम है ना उसको हम वेस्टिंग कहते हैं। India is among तेईस countries that has made no progress और even worsening the reducing child wasting. Bharat उन तेईस देशों में शामिल है इस बार जिनके अंदर में चाइल्ड वेस्टिंग के अंदर में ना कोई इंप्रूवमेंट हुई है, और इंप्रूवमेंट छोड़ो उल्टा भारत का स्थान नीचे गिर गया है। ठीक है, सो भारत उन तेईस देशों के अंदर हैं जिन्होंने कोई भी प्रोग्रेस नहीं की है किसमें, चाइल्ड वेस्टिंग। वेस्टिंग मतलब उम्र के हिसाब से जो वजन होता है बच्चों का भारत के अंदर में वो सही नहीं है, और हमारी जो पहले से हालत है वो और भी खराब हो गई है। Over 17% of Indian childrens under five year of age are affected. Bharat के अंदर में जो सत्रह प्रतिशत बच्चे हैं, सत्रह प्रतिशत बच्चे भारत के अंदर जिनकी उम्र पांच साल से कम है वो अंडरवेट है, उनका वजन कम है उम्र के हिसाब से, वो चाइल्ड वेस्टिंग के शिकार है। ठीक है, एशिया में अगर बात करो पूरे एशिया के अंदर में एवरेज है नाइन परसेंट का, मतलब इंडिया के अंदर में सत्रह परसेंट बच्चे जो हैं वो चाइल्ड वेस्टिंग का शिकार है, बट एशिया के अंदर में ये एवरेज कितना है नौ का, मतलब भारत एशिया के एवरेज से भी क्या है दोस्तों पीछे है। सो इंडिया के अंदर में चाइल्ड वेस्टिंग कितना है seventeen percent, but as compare to Asia, Asia के अंदर चाइल्ड वेस्टिंग कितना है दोस्तों नाइन परसेंट। अब आते हैं चाइल्ड स्टनिंग के ऊपर। स्टनिंग का मतलब क्या है कि जो उम्र है उसके हिसाब से आपकी हाइट का ना होना, उम्र के हिसाब से हाइट का ना होना। तो stunting is defined as low height for the age. Stunting को हम कैसे डिफाइन करते हैं कि आपकी जो एज है उसके हिसाब से आपकी हाइट ही नहीं है। ठीक है, पहली बात। 34% ऑफ चिल्ड्रन जो है under five year of age they are still affected. Bharat के अंदर में चौंतीस परसेंट ऐसे बच्चे हैं जिनकी एज जो है वो पांच साल से क्या है कम है और वो इससे क्या है प्रभावित। चौंतीस परसेंट बच्चे ऐसे हैं और भारत ने थोड़ी बहुत इसमें इंप्रूवमेंट की होगी, चाइल्ड स्टनिंग में हमने थोड़ी बहुत इंप्रूव की है। India is among 53 countries on course of meeting the target for stunting. Bharat उन तिरपन देशों की श्रेणी में है जो हो सकता है कि आगे जाके चाइल्ड स्टनिंग के जो टारगेट है उनको अचीव कर ले। तो कहने का मतलब क्या, एनीमिया में भारत की बुरी हालत है, चाइल्ड वेस्टिंग में भारत की बुरी हालत है, बट हाँ स्टनिंग के अंदर में हम उन तिरपन कंट्रीज के अंदर आते हैं जो भविष्य में जाके चाइल्ड जो स्टनिंग का जो रेशियो है, मतलब हाइट के हिसाब, बच्चे की उम्र के हिसाब से जो हाइट होनी चाहिए, इस टारगेट को हम अचीव कर लेंगे। भारत में केवल चौंतीस परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनकी हाइट उनकी उम्र से क्या है छोटी है, जो बोने रह गए हैं, स्टनिंग हो गई है, and all is because of the malnutrition. ठीक है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी की वजह से ऐसा हो रहा है। ठीक है, so the figure is higher than average for Asia. Asia के अंदर में ये एवरेज बाईस परसेंट का है और भारत में कितना है चौंतीस परसेंट। एशिया में तो नाइन परसेंट था चाइल्ड वेस्टिंग का, भारत में कितना था सत्रह परसेंट। यहां पर एशिया में बाईस परसेंट है, भारत में कितना है चौंतीस परसेंट। बट स्टिल इंडिया ने चाइल्ड स्टनिंग में ठीक ठाक किया है। ठीक है, मतलब जो हाइट के उम्र के हिसाब से जो हाइट है अब वो पहले के मुकाबले क्या है बढ़ रही है। ठीक है, तो इसमें हम ठीक ठाक कर रहे हैं। ओबेसिटी की बात करते हैं, मोटापे की बात करते हैं। मोटापा तो खैर पूरी दुनिया में बढ़ रहा है और भारत भी इसमें पीछे नहीं है भाई।
6.2% ऑफ अडल्ट जिनकी उम्र 18 साल से ज्यादा है, महिलाएं, and 3.5% adult men are living with obesity in the country. 6.2% of the adult, ठीक है, वुमेन, मतलब जो हमारे यहाँ की जो महिलाएं हैं, लगभग 6.2% महिलाएं जो हैं हमारी भारत की, वो ओबेसिटी, मोटापे का शिकार है। महिलाएं ज्यादा हैं, पुरुष कितने हैं? 3.5%। 3.5% of the adult in India obesity का शिकार है, मोटापे का शिकार है। In fact no country in the world was on the course to achieve the target in the obesity. लेकिन देखो ओबेसिटी में अपना इंडिया का नहीं, पूरी दुनिया का ही ऐसा हाल है। पूरी दुनिया के अंदर कोई ऐसा देश नहीं है जो ओबेसिटी से रिलेटेड टारगेट को पूरा कर ले। अब ये बार बार मैं वर्ड बोल रहा हूं टारगेट, जैसे मैंने कहा ना ओबेसिटी का टारगेट पूरा नहीं होगा, चाइल्ड स्टनिंग का हम टारगेट पूरा कर सकते हैं, भारत पाथ पे है। चाइल्ड वेस्टिंग में बहुत बुरे पिछड़े हुए हम, नहीं होगा टारगेट पूरा। एनीमिया में टारगेट पूरा नहीं होगा। ये टारगेट क्या है सर, अभी बताऊंगा। न्यूट्रिशनल टारगेट है हमारे कुछ, ठीक है, हमारे कुछ न्यूट्रिशन के टारगेट हैं, अभी बताऊंगा, ठीक है, अभी थोड़ा आगे पढ़ोगे आप। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ओवरवेट, ओवरवेट मतलब ये भी मतलब ओबेसिटी नहीं कह सकते, ओवरवेट मतलब ज्यादा वजन, ठीक है, ओवरवेट है। ओबेसिटी का मतलब मोटापा और ओवरवेट अलग चीज है, ठीक है। India is also among the 105 country that are on the course to meet the target for the childhood overweight. तो भारत उन 105 देशों में शामिल है जो बचपन में अधिक वजन के लक्ष्य को पूरा करने के निश्चित रूप में है। मतलब भारत उन 105 देशों में है जो, जो ओवरवेट का जो क्राइटेरिया होता है हम उसको पूरा कर लेंगे। बच्चों में ओवरवेट होने का उसका क्राइटेरिया भी हम क्या कर रहे हैं, पूरा कर रहे हैं, उसके टारगेट को भी हम पूरा कर रहे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों ब्रेस्ट फीडिंग, स्तनपान। आजकल यार ये भी एक मतलब आजकल क्या हो रहा है कि बच्चे के लिए स्तनपान बहुत जरूरी होता है, ठीक है, बट आजकल जो है महिलाएं थोड़ी सी शायद इस चीज से जो है दूर जा रही हैं, बच रही हैं। उसके रीजन कोई भी हो सकते हैं, ठीक है भाई। ज़्यादातर महिलाएं जो होती हैं आजकल भाई वो वर्किंग वुमेन्स हैं, वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, तो मे बी उनके पास इतना टाइम ना हो, या बहुत सारे चैलेंजेस हैं यार जिनकी वजह से ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो भी आपका रेशियो जो है डिक्रीज हो रहा है। चलिए ब्रेस्ट फीडिंग के अंदर में देख लेते हैं इंडिया कहाँ है। India is among the 53 countries on the course, मतलब यहाँ पे हम ब्रेस्ट फीडिंग के टारगेट को अचीव कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। Exclusive breastfeeding, some 58% of infants in the age group of 0 to 5% months are exclusive breastfeeded in India. मतलब इंडिया के अंदर, भारत के अंदर 58% बच्चे ऐसे हैं जिनको जब उनकी जन्म होता है 0 से लेकर 5 महीने के वो होते हैं तो उनको बिल सिर्फ और सिर्फ जो है स्तनपान कराया जाता है, सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग कराई जाती है। कितने परसेंट है बच्चे भाई? 58% बच्चे हैं जिनको सिर्फ एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग होती है और कुछ नहीं। और ये टाइम जरूरी भी होता है, मतलब जब तक बच्चा इतना हो तो उसको सिर्फ एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग ही होनी चाहिए और कुछ नहीं, ठीक है। तो ये भी बहुत बढ़िया बात है। चलिए अब जो मैं बार बार ये टारगेट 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 की बात कर रहा हूं sir, these are the target जिनको हम बोलते हैं ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट, वैश्विक पोषण लक्षण लक्ष्य। अब ये किसने रखे सर, कब तक हमें अचीव करने हैं, क्या है, सारा बात बताऊंगा। देखो India is of course in meeting, देखो 13 ग्लोबल टारगेट है, हमने जो सेट किए थे, 13 में से भारत 7 टारगेट को पूरा कर रहा है। अब वो टारगेट कौन से मैं बताऊंगा, ठीक है, 7 टारगेट को ही पूरा कर रहा है। हमने इस रिपोर्ट में देखा है कि India is on the path to complete और to achieve the 7 target of this particular, according to this particular report. इनमें क्या है, सोडियम इंटेक, ठीक है, blood pressure, raise blood pressure both man and women, obesity both man and women, diabetes both man and women, ठीक है। At the current rate of programme the global nutrition target will not be achieved by 2025 globally and most countries world wide. कह रहा है कि जो हमें टारगेट पूरे करना है 2025 तक, जिनको हम बोल रहे हैं न्यूट्रिशनल टारगेट, अभी जो वर्तमान में जो दर चल रहा है ना, इससे पूरी दुनिया के अंदर में कोई भी देश ऐसा नहीं है जो इन टारगेट को समय पे पूरा कर पाएगा, ये इस रिपोर्ट ने कहा है, ठीक है। ये ग्लोबल न्यूट्रिशनल रिपोर्ट है 2021 की, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। अब मैं आपको बताऊंगा दोस्तों ये कौन से टारगेट हैं जिनकी हम बार-बार बात कर रहे हैं। What are the nutritional target, ये वैश्विक पोषण लक्षण क्या, लक्ष्य क्या है। देखो 2012 के अंदर हमारी जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है ना, एक डिसीजन मेकिंग बॉडी है किसकी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। हेल्थ के संबंधित जो है पूरी दुनिया के अंदर में जो डिसीजन कौन लेता है, UN body, that is known as the WHO, World Health Organization. तो जो हमारी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसकी जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है जिसको हम बोलते हैं आपका वर्ल्ड हेल्थ असेंबली, ठीक है, उन्होंने 2012 के अंदर में कुछ 6 न्यूट्रिशन टारगेट को आइडेंटिफाई किया था। मतलब 6 लक्ष्य रखे थे उन्होंने, 6 लक्ष्य थे बड़े और उनमें छोटे-छोटे सब लक्ष्य भी थे, सब मिशन भी थे। तो 2012 के अंदर हमारी जो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है, जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है वर्ल्ड बैंक की, उसने दोस्तों कुछ टारगेट फिक्स किए थे, 6 न्यूट्रिशनल टारगेट फिक्स किए थे जो हमें 2025 तक अचीव करने थे। ये कौन कौन से थे? पहला था reduce stunting by 40% in children under 5। 5 साल से कम का जो बच्चा है उसकी को हमें स्टनिंग, स्टनिंग का मतलब समझते हो ना, हाइट, उसकी हाइट जो है वो छोटी है, उसकी हाइट का मतलब ठीक ठाक कराना। अब ठीक को खींच के बड़ा थोड़ी बढ़ा थोड़ी दोगे उसको, अब हाइट ठीक कैसे होगी, इसको न्यूट्रिशन प्रॉपर दो, उसकी हाइट बढ़ने लगेगी, फिजिकल एक्टिविटी कराओ, ग्रो करेगा बच्चा, ठीक है। तो पहला टारगेट था कि चाइल्ड स्टनिंग को हमें 40% रिड्यूस करना है, 40% रिड्यूस करना है। सेकंड क्या है दोस्तों, हमें जो एनीमिया है ना उसको 50% कम करना है अमंग द वुमेन, महिलाओं में, in the age group of 19 to 49 years, 19 से लेकर 49 साल की जो महिलाएं हैं उनके अंदर जो एनीमिया का प्रिवेलेंस है, जिस हिसाब से एनीमिया की दर उनमें पाई जाती है, उस दर को हमें रिड्यूस कराना है दोस्तों, 50% हमें उनको क्या करना है, कम करना है, ठीक है। इसके अलावा 30% हमें लो बर्थ वेट जो है, बच्चा जब पैदा होता है तो उसका वजन बहुत कम होता है ना, कई बार ऐसा होता है, तो ऐसी सिचुएशन में ये भी किसका कारण है दोस्तों, ये भी मल न्यूट्रिशन का कारण है, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। जब बच्चा पेट में होगा तो माने ढंग से खाया नहीं होगा तो उसकी वजह से ऐसा होता है। तो ensure 30% reduction in the low birth weight, कम जन्म वाले वजन में 30% की कमी सुनिश्चित, ठीक है, करें, मतलब रिडक्शन करें। इसके बाद ensure no increase in the childhood overweight, मतलब बच्चे का वजन ऐसा नहीं हो कि बच्चा बहुत ज्यादा कम वेट का भी नहीं होना चाहिए तो ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, कोई इंक्रीज नहीं होना चाहिए, 0%। Increase the rate of exclusive breast feeding in the first 6 month up to at least 50%, हमने इसको अचीव किया हुआ है, इंडिया में 58% है। तो ये भी टारगेट है कि पहले 6 महीने के अंदर में केवल और केवल स्तनपान कराना चाहिए 50%, तो इंडिया ने इस टारगेट को तो अचीव कर ही रखा है। Reduce the reduce and maintain the childhood wasting by at least 5%। जो वजन है बच्चों के अंदर में, जिस एज में वो होते हैं उस हिसाब से जो वजन है हमें 5% को करना है, अचीव करना है, बट ये हम अचीव नहीं कर पाए हैं, ये हमने अचीव कर रहे हैं इसके अंदर में। चाइल्डहुड ओवरवेट अचीव कर रहे हैं, ये हम जो है लो बर्थ वेट जो है अभी इसको हम अचीव नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा इसको तो हम बिल्कुल नहीं अचीव कर पा रहे। ये जो है चाइल्ड स्टनिंग, इसमें हम पाथ पे हैं, ठीक ठीक अचीव कर लेंगे उसको, तो ये चीज़ है, ठीक है। तो ये 6 टारगेट थे। आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही दोस्तों? अरे पीडीएफ मिल जाएगा, पहले पीडीएफ ही दे दूं क्या बताओ, पहले पीडीएफ दे दूं? दे तो देंगे पीडीएफ यार, कौन मना कर रहा है, मैं क्या अपने लिए थोड़ी बनाता हूं, आप ही के लिए ना बनता है यार, आप ही के लिए बनाता हूं, ऐसा थोड़ी ना आपको ही मिलेगा पीडीएफ, क्यों नहीं मिलेगा। So what are global nutritional target, तो ये जो वैश्विक पोषण लक्षण है, लक्ष्य है, ये क्या होते हैं? तो मैंने बताया 2012 के अंदर वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ने, जो वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसने 6 अलग अलग न्यूट्रिशनल टारगेट जो है वो डिफाइन किए हैं, ठीक है, जिनको हमें 2025 तक अचीव करना है। और ये कौन कौन से हैं, ये सारे टारगेट ये मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। अब आते हैं दोस्तों इस रिपोर्ट की बात करते हैं। रिपोर्ट जो है ये कौन बनाता है, कब आती है, ठीक है, क्या है क्या नहीं, वो सब बात, बात करेंगे। गाइज एक बार रिक्वेस्ट है आप सभी से कि एक बार फटाफट एक बार वीडियो को लाइक कर दो यार, जिन्होंने कर दिया धन्यवाद, जिन्होंने नहीं किया उनसे पुनः आग्रह करूंगा कि गाइज प्लीज वीडियो को लाइक करें। It was conceived following the first Nutrition for Growth Initiative Summit N4G 2013 के अंदर में एक समिट हुई थी जिसका नाम था न्यूट्रिशन फॉर ग्रोथ समिट 2013। उसके बाद में हम ये रिपोर्ट बनाने लगे, उसके बाद में हम Global Nutrition Report जो है ना बनाने लग गए, ठीक है। पहले ये हुआ, उसके बाद हमने रिपोर्ट बनाना शुरू कर दिया। The first report was published in 2014। पहली रिपोर्ट जो है 2013 में ये हुआ, 2014 में हमने पहली रिपोर्ट पब्लिश की, Global Nutrition Report, ठीक है। It act as a report card on the world nutrition. ये एक रिपोर्ट कार्ड है। आप जब क्लास में पढ़ते थे ना, छोटे थे तब, जैसे छठी क्लास में तो साइंस में इतने नंबर आए, इतने, एक रिपोर्ट कार्ड बनता था ना, तो ऐसे ही ये आपका एक रिपोर्ट कार्ड है, पूरे विश्व का एक रिपोर्ट कार्ड है कि वो न्यूट्रिशन के अंदर में किस प्रकार से परफॉर्म कर रहा है, पोषण पूरी दुनिया के अंदर में किस स्तर पर है, ग्लोबली भी, दुनिया में भी, रीजनली भी और कंट्री के अंदर में भी, ठीक है। और दुनिया में अलग-अलग देश उसको इंप्रूव करने के लिए क्या-क्या कदम उठा रहा है इसके लिए, तो ये सारी चीजें यहाँ पे ध्यान रखी जाती है Global Nutrition Report के अंदर में।
It is a multi stakeholder initiative, इसके अंदर में बहुत सारे स्टेक होल्डर इन्वॉल्व होते हैं, काफी सारे लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं। It consisting of stakeholder group, independent expert group and report secretary, बहुत सारे लोग होते हैं इसके अंदर। मतलब कहने का मतलब क्या है कि बहुत सारे लोग जो हैं इस रिपोर्ट के अंदर में शामिल होते हैं। चलिए दोस्तों, तो ये हमारी रिपोर्ट थी। तो इसके अंदर में बेसिकली मैंने इस बार का क्या क्राइटेरिया, मतलब क्या पैरामीटर्स रहे इस बार की इंडिया स्पेसिफिक रिपोर्ट कि भारत भाई चाइल्ड स्टनिंग जो है उसके अंदर में तो ठीक ठाक कर रहा है, बट चाइल्ड वेस्टिंग के अंदर में भारत का बुरा हाल है, एनीमिया में भारत का बुरा हाल है, ठीक है, ब्रेस्ट फीडिंग में भारत जो है वो ठीक ठाक कर रहा है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे मामले हैं जिसमें हम काफ़ी सारा पिछड़ रहे हैं, ठीक है, तो भारत को ज़रूरत है उनमें पूरा आगे आए। अभी जो टारगेट है ये क्या है सर? न्यूट्रिशनल टारगेट मैंने आपको बताया दोस्तों कि जो हमारी वर्ल्ड हेल्थ असेंबली है, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ असेंबली जो डब्ल्यू एच ओ की हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसने छह टारगेट सेट किए थे आपके, और ये टारगेट जो है इन्हीं को हम किस नाम से जानते हैं आपका, इन्हीं को हम जानते हैं ग्लोबल न्यूट्रिशन टारगेट। ये टारगेट 2012 में सेट हुए हैं। छह टारगेट आपको याद रखने हैं। पहला है चाइल्ड स्टनिंग को रिड्यूस करना है 40% तक, दूसरा है एनीमिया को 50% तक डिक्रीज करना है, ठीक है, तीसरा है आपका आपको लो बर्थ वेट जो होता है, ठीक है, उसको 30% डिक्रीज करना है, आपको चाइल्ड ओवरवेट में बिल्कुल 1% इंक्रीज नहीं चाहिए, आपको no exclusive breast feeding for the in the six year 50% ये हमने अचीव कर रखा है। और ये तो ये अपने को यहाँ पे छह टारगेट्स हैं न्यूट्रिशनल टारगेट। ये रिपोर्ट के बारे में है कि nutrition for growth initiative summit के बाद में इसको स्टार्ट किया था। पहली रिपोर्ट 2014 के अंदर में आई थी। ये एक रिपोर्ट कार्ड का काम करता है कि दुनिया में सारे देश जो हैं अलग अलग रीजनल लेवल पे, ग्लोबल लेवल पे किस प्रकार से काम कर रहे हैं और सरकार जो है उसको ठीक करने के लिए क्या क्या परफॉर्म कर रही है, ठीक है। तो ये सारी बातें हमने देखी। चलिए दोस्तों, अब इसमें बात करते हैं दोस्तों रिलेटेड सर्च। अब भारत के अंदर में जो भारत सरकार है, इंडियन गवर्नमेंट है, वो क्या परफॉर्म कर रही है, ठीक है, किस किस लेवल पे हम क्या अलग अलग क्या इनिशिएटिव ले रहे हैं, ठीक है, वो जरूरी है। तो मैंने आपको बताया एक अम्ब्रेला स्कीम हमारी पोषण अभियान, पोषण अभियान, पोषण अभियान 2.0, पोषण वाटिका, पोषण माह, ये सब चीज है। तो ये जब पता होना चाहिए आपको, ठीक है, ये एक ऐसी चीज है जिसके अंदर में किसी भी प्रकार का डिले जो है वो आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। हेलो, हेलो, हाँ पापा क्लास चल रही है, बता बताओ क्या कहना। तो पोषण अभियान से संबंधित बातें पता होनी चाहिए आपको। एनीमिया मुक्त भारत अभियान जो है इसके बारे में पता होना चाहिए। Mid day meal scheme, the national food security act NFSA 2013 आज भी पढ़ाया यार इसमें हमने, एनएफ उसमें बात की प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंदर भी ये पता होना चाहिए यार। अब आपको मतलब जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हो, जब आंसर राइटिंग करते हो, तो these things you must know, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, ठीक है, सो ये सारी चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। These all are related search topic, ये सब आपको रिलेटेड सर्च टॉपिक हैं जो इस टॉपिक के संबंध में अगर आपने ना ये सब कर लिया, ठीक है, मतलब ये कर लिया और ये टॉपिक सर्च कर लिए ना, तो इसके बाद में ये टॉपिक आपका बहुत तगड़ा तैयार हो जाएगा, इसमें आपको और कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप मेरी बात समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? तो इसके अंदर फिर आपको कुछ और करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। सो ये रिलेटेड सर्च के टॉपिक हैं। नाउ इसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा, आगे बात करूंगा दोस्तों मैं कुछ और टॉपिक के ऊपर में। ये हिंदी भाषा में है, आप आपके पोषण अभियान, एनीमिया मुक्त भारत अभियान, उसके बाद में मध्याह्न भोजन योजना जिसको हम मिड डे मील कहते हैं, उसका भी यही पर्पज है। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंदर में पास किया, जो जाती हुई कांग्रेस की गवर्नमेंट जिसको यूपीए 2 बोलते हैं हम, तो यूपीए 2 का पहला बड़ा अच्छा काम था ये, ठीक है। उसके बाद प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। So these are related search topic and आपको इन पे ध्यान रखना है। अब आते हैं दोस्तों प्रीलिम्स स्पेसिफिक पीटी के लिए, प्री के लिए कौन कौन से टॉपिक हैं जो आप में जहां से मतलब सवाल आ सकता है। वैसे मैंने क्वेश्चन आपको दिया भी है, मैंने पोषण 2.0 से क्वेश्चन दिया था आपको, बट यहाँ और भी कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं, और वो कौन से हैं देखो, जैसे global nutrition report and its finding, ठीक है, एंड इट्स फाइंडिंग, यहां से ना आपसे सवाल पूछा जा सकता है। लेटेस्ट फाइंडिंग मैंने बताया अभी, भारत का एनीमिया में क्या स्थान है, चाइल्ड वेस्टिंग में क्या है, चाइल्ड स्टनिंग में क्या है, आपसे पूछा जा सकता है। न्यूट्रिशनल टारगेट क्या क्या है हमारे, ठीक है, किसने सेट किए, कब किए, रोल क्या है कोविड नाइनटीन का, ये कोविड नाइनटीन ने बैंड बजा दिया यार, ठीक है। आपको पता है एनीमिया और ये जितने भी जो हमारे आप देख रहे हो ना पैरामीटर में जो हम डाउन हुए हैं, इसमें कहीं ना कहीं तो कोविड का रोल है यार, कोविड ने अपना रोल प्ले किया है। उसके बाद में ग्लोबल न्यूट्रिशनल टारगेट जो हम बात कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें आपको प्रीलिम्स में बहुत हेल्प करेंगी यार। मैं बार बार देखो, ये सिर्फ मैं लिख के ऐसे नोट्स बनाने के चक्कर में नहीं लेता, तुम मैं मैं नोट्स बना के दे दूंगा और तुम क्या करोगे, ठीक है, तुम रख लोगे इसको, ठीक है। इस पर्पज से, इस उद्देश्य से मैं इस इनको नहीं लेके आता है। मेरा उद्देश्य और मेरा पर्पज क्या है, क्यों लेके आता हूं मैं इनको, मेरा पर्पज और मेरा उद्देश्य ये है, इसको मैं इसलिए लेके आता हूं ताकि ये जो सारा काम है ना, इस पे आप काम करो, आपका अच्छा माहौल बने, एक कॉपी बनाओ यार रिलेटेड सर्च और प्री स्पेसिफिक के लिए। परंतु देखो मुझे सही बताऊं ना तो मुझे बहुत कम विश्वास है कि आप में से 2% बच्चे भी ये काम नहीं करते होंगे, ठीक है, मुझे लगता है ऐसा। वैश्विक पोषण रिपोर्ट, नवीनतम खोज क्या क्या है इसकी, भारत के संबंधित डेटा कौन सा है, कोविड नाइनटीन और इसमें जो है न्यूट्रिशन के अंदर कोविड नाइनटीन और इसकी क्या भूमिका रही है, और वैश्विक पोषण लक्ष्य जो है हमारे ये, तो ये प्रीलिम स्पेसिफिक है, पीटी के लिए बहुत जरूरी है। सवाल ये था पोषण अभियान दो टू पॉइंट ओ, तो ये तीनों के तीनों बात, दोनों की दोनों बातें सही थी दोस्तों इसके अंदर में, ठीक है। तो पोषण 2.0 से संबंधित कुछ कथन थे। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने पोषण 2.0 का उद्घाटन किया है, जिसके आकांक्षी जिलों में 1 सितंबर से पोषण माह के दौरान एक पोषण वाटिका स्थापित करने का आग्रह किया गया है। यह एक एकीकृत बाल विकास सेवा है, ठीक है, जिसको मतलब ये सारी बातें हैं, बस हो गया काम, ठीक है। So C is the correct answer. C इसका क्या है प्यारे बच्चों, सही जवाब है। Are you getting my point और नॉट? चलिए 25 को यार मेरी शादी थी, कहां से क्लास करता मैं भाई? अमित मेरी शादी थी भाई 25 को, बुलाया था मैंने तेरे को, कार्ड दिया तो आया ही नहीं यार। है भाई आज 26 को दिन में इसलिए नहीं हुई कि मेरा तलाक था, ठीक है, इसीलिए नहीं ली मैंने, आया नहीं तू अभी भी। मैं तेरे घर पे बता के आया था, घर पे बता के आया था, फिर भी नहीं आया तू यार। है भाई शर्मा जी बताओ ऐसे कैसे काम चलेगा यार, ना तुम शादी में आए ना अभी आज तलाक था उसमें आए तुम। नहीं, ये सिर्फ मैं अमित शर्मा को ही दे के आया था और किसी को नहीं दिया, ये एक्सक्लूसिव सर्विस थी अमित शर्मा के लिए। मैं इसी को जाके कार्ड वार्ड दे के आया था, मैं कहा यार इसको बताना ज़रूरी है कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ, ठीक है, क्लास लूँगा कि क्यों नहीं लूँगा, सारे कारण अमित शर्मा को बताने ज़रूरी थे, तो मैं बता के भी आया था। ठीक है शर्मा जी, अब दोबारा जब होगी तो फिर आऊँगा कार्ड देने, आना जरूर है, इस बार शादी में जरूर आना। ए, महाराज कर तो दिया, जाके देख तो ले, अभी जस्ट आंख खुली है तेरी, आगे पीछे 25 नहीं हुआ तो अब आज तो कर तो दिया वो करंट अफेयर यार। चलिए अब मेंस पे आते हैं, मेंस स्पेसिफिक है, अच्छा सवाल है, मेंस का बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, मेंस का अच्छा सवाल है। सो मेन स्पेसिफिक क्वेश्चन है हमारा ये, ठीक है, इसके ऊपर आपको लिखना है। अच्छा, इसके ऊपर हम एक लगाएंगे आपकी स्पेशल क्लास, और ये जो स्पेशल क्लास होगी हमारी ये कब होगी कहाँ होगी बता देता हूँ। स्पेशल क्लास जो होगी हमारी दोस्तों ये होगी अनअकैडमी की ऐप के ऊपर। आपको कैसे पता चलेगा? आपको पता चलेगा मेरे टेलीग्राम के माध्यम से। सो आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, ठीक है, जैसे टेलीग्राम ज्वाइन करोगे आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सो फटाफट टेलीग्राम ज्वाइन करोगे सारे के सारे बच्चे। अरे अमित बताया था यार, तबीयत खराब थी, टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन डाल दिया था, और कैसे बताऊं बताओ, इश्तेहार लगवा दूं, मोदी जी से मन की बात में कहलवा देता हूं कि ठीक है तबीयत खराब है मेरी, खांसी ज़्यादा उठ रही थी तो क्लास नहीं लूंगा। टेलीग्राम पे मैं आपको सूचित कर तो देता हूं, कल रात में मैंने सूचित नहीं किया था आपको, मैं कहा यार 25 नहीं हुआ तो 25 और 26 की क्लास मैं कल कर दूंगा एक साथ, और आज मैं कर भी रहा हूं यार। अगली बार से मुझे लगता है मुझे मोदी जी की मन की बात में पहले अनाउंसमेंट करवानी पड़ेगी, नहीं?
हट, झूठ बोल रहे हो, कोई आंसर राइटिंग नहीं करता। तुम में से द-, मुश्किल से ना, मुश्किल से 1% बच्चा है जो आंसर राइटिंग करता है, मैं बता रहा हूं, ठीक है। सब झूठ बोलते हो, सब झूठ बोलते हो, सब झूठ बोलते हो। ट्विटर के ऊपर मैं देखता हूं एक भी मुश्किल से 2-3 बच्चे अपना जो आंसर है पोस्ट करते हैं, ठीक है, 1-2 बच्चे आंसर पोस्ट कर। अब आपका जवाब पता है क्या होगा? अरे सर हम तो बस ट्विटर पे पोस्ट ही नहीं करते बस। हाँ, तुमने ट्विटर पे पोस्ट कर दिया तो सीधा यूपीएससी तुम्हें पकड़ के आईएएस ऑफिसर बना देगा जबरदस्ती, बन जाओ भाई अभी से, तुम्हारा पेपर नहीं लेंगे, तुम्हें सीधा आईएएस ऑफिसर बना रहे हैं ना, इसलिए तुम ट्विटर पे पोस्ट नहीं करते होंगे। मैं बोल रहा हूं कि आंसर लिखो, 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 शर्म खोल दो, ठीक है, इस शर्म को छोड़ दो, अपने आप को अपने हाथ खोलो, ठीक है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी आगे, आगे अगले घर जाना है तुम्हें सबको, वहां दिक्कत हो जाएगी। जब यूपीएससी का पेपर देने जाओगे ना, वो अगला घर है, वहां बहुत दिक्कत होगी। So health and nutrition not only play a vital role in making human life dynamic, capable and prosperous, but it also has the potential to empower development and strengthen the nation. Discuss. मैं बोल रहा हूं हेल्थ और न्यूट्रिशन केवल और केवल आपके जीवन को अच्छा नहीं बनाते कि आपके जीवन को बढ़िया बना देंगे, आपको मजबूत बनाएंगे, प्रॉस्परस बनाएंगे, स्वस्थ बनाएंगे, परंतु अगर हेल्थ और न्यूट्रिशन अगर आपका अच्छा है, आपके देश के वासियों का अच्छा है, तो इससे आपका देश मजबूत होता है, आपका पूरा देश डेवलप होता है, आपका पूरा देश इवॉल्व होता है। कैसे सर? अरे ज्यादा लोग ऐसे ही होंगे तो बीमारियां ज्यादा होंगी, बीमारियां ज्यादा होंगी तो देश को हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पे ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा। और एक हष्टपुष्ट देश है, स्वस्थ देश है, ठीक है, तो बढ़िया उसको हेल्थ पे खर्चा नहीं करना, और दूसरे सारे लोग स्वस्थ हैं तो बढ़िया से काम करेंगे, आगे देश आगे बढ़ेगा, दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति करेगा। तो इस प्रकार से, तो इस डायरेक्शन में सवाल लिखना है, इस पे मेंस पे स्पेशल क्लास लग जाएगी, ठीक है। कल मैं 3 से 4 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा मैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है 1 साल, 2 साल और 3 साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव यू गाइस।